आप हमसे जुड़े रह सकते हैं। दोस्तों आइए अब चलते हैं पढ़ने की तरफ। तो अब हम यहाँ से क्या करेंगे, हम पढ़ेंगे कि किस तरह से हम excel के अंदर Row/column का साइज़ कम कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं और उनको छुपा सकते हैं। दोस्तों आइए सीखते हैं किस तरह से हम Row/column के साइज़ जो है उसको चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए मैंने क्या किया, यहाँ से कुछ रोज़ को सिलेक्ट कर लिया, ये रो सिलेक्ट हो गई, इनका साइज़ बदलना है, इनकी हाइट बदलनी है, तो रो हाइट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे पूछ रहा है कितनी हाइट देनी है आपको, बाय डिफ़ॉल्ट 15 होती है, मान लीजिए मेरे को देनी है 25, 25 लिखेंगे और ओके कर देंगे। ओके करने से क्या होगा कि जितनी भी रेंज आपने सेलेक्ट की थी उसमें रोज़ की जो हाइट है वो आपकी बढ़ गई है। मान लीजिए अब आप लोग क्या करना है, ये देखिए बढ़ गई है। मैंने क्या किया, आ, जितने भी आप सेलेक्ट करोगे उसकी हाइट बढ़ जाएगी। जैसे मान लीजिए ये रो मैंने सेलेक्ट किया, थोड़ा सा इसमें राइटिंग का साइज़ मैं बढ़ा देता हूँ, ये देखिए, और थोड़ा सा मैंने एक रो और ले लिया, मैं कुछ समझाने की कोशिश करूँगा आपको। ये देखिए अब मान लीजिए मेरे को ये सिलेक्ट कर लिया, रो की हाइट तो आप जितना चाहो उतना दे सकते हो, ये मैंने सिलेक्ट किया, यहाँ पे ऑप्शन जो है रो हाइट जितनी दोगे उसके अकॉर्डिंग जो है रो आपकी सेट हो जाएगी। अभी इसमें एक ऑप्शन और था, नीचे हम चेक करेंगे auto fit row height. Auto fit row height से क्या होगा, जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो जो रो के अंदर जो लिखा होगा, जो साइज़ जिस साइज़ का लिखा होगा जिस रो के अंदर, उसके अकॉर्डिंग वो ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा। जैसे हम चेक करेंगे यहाँ पे थोड़ा बड़ा साइज़ मैंने कर दिया था राइटिंग का, तो वो छोटे बॉक्स में नहीं आ सकती, तो उसके अकॉर्डिंग जो है रो की हाइट ऑटोमेटिक सेट हो जाएगी। ये देखिए थोड़ा छोटा था तो उसके अकॉर्डिंग इसकी जो हाइट है वो सेट हो गई है। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, रो की हाइट चेंज कर सकते हैं। अब आते हैं कॉलम पे। मान लीजिए कॉलम की विड्थ चेंज करनी है आपको, ये कॉलम है, इनकी मेरे को विड्थ बदलनी है, तो सिलेक्ट कर लेंगे और चलेंगे फॉर्मेट ऑप्शन पे, कॉलम विड्थ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फिर से ऑप्शन आ गया कि कितनी कॉलम की विड्थ आपको रखनी है। मान लीजिए मैंने क्या कर दिया, 20 एंटर किया, ओके किया, तो ये देखिए आप जितना आपने सेलेक्ट किया था उसकी जो विड्थ है वो चेंज हो गई है। अब, अब, अब दूसरा ऑप्शन यहाँ पे एक और दे रखा है, ऑटो फिट कॉलम विड्थ। अब इसको चेक करते हैं, जैसे ही क्लिक करोगे ये देखिए क्या हुआ, आपका जो बॉक्स था, जो रो कॉलम था उसके अंदर जो लिखा होगा उसके अकॉर्डिंग जो है कॉलम की विड्थ वो सेट हो जाएगी, एक्स्ट्रा स्पेस आपको नहीं दिया जाएगा। तो ये जो रिकॉर्ड है जो इस तरीके से हम करते हैं मोस्टली प्रिंटिंग के टाइम में यूज़ में आता है, जब हमारे पास रिकॉर्ड ज़्यादा होता है और उसको हम मैनेज कैसे करें, ज़्यादा रिकॉर्ड होगा, मान लीजिए दो पेज डेढ़ पेज पे आपका प्रिंट आउट जा रहा है तो उसको हम किस तरीके से एक पेज पे सेट करेंगे, तो ऑटो फिट कॉलम विड्थ से या रो हाइट से हम उसको सेट कर सकते हैं। हमें सेट करने की जरूरत नहीं होगी, जितना कॉलम में लिखा होगा उसके अकॉर्डिंग अपने आप रो की हाइट या कॉलम की विड्थ अपने आप सेट हो जाती है। चलो अब आगे ऑप्शन आते हैं, आपका एक डिफ़ॉल्ट विड्थ का ऑप्शन दे रखा है, डिफ़ॉल्ट विड्थ। अभी हमें यहाँ से तो चेंज करना पड़ेगा, जितना सेलेक्ट करेंगे उतने की होगा। इसके लिए मैं क्या करता हूँ, एक दूसरी सीट पे आ जाता हूँ। मान लीजिए मैंने सीट 2 पे क्लिक किया और यहाँ पे हम देखेंगे जैसे बॉक्सेस की जो विड्थ है आप यहाँ पे देख पा रहे हो, मैंने यहाँ से सारी सीट सेलेक्ट की। मान लीजिए हम सीट पे काम करेंगे और हमें क्या करना है, जितने भी सीट के अंदर कॉलम है उनकी जो विड्थ है सबकी चेंज करनी है। सेलेक्ट करके कहाँ तक करेंगे हम, तो आप फॉर्मेट पे जाओगे और डिफ़ॉल्ट विड्थ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पूछ रहा है कि कितनी विड्थ आपको देनी है, जितने भी सेल हैं। फिलहाल जो डिफ़ॉल्ट विड्थ होती है सेल्स की, वो, वो कॉलम्स की, वो होती है एट पॉइंट फोर थ्री। मान लीजिए मैंने इसको दे दिया ट्वेल्व, ट्वेल्व लिखा, ओके किया। तो जैसे ही मैं इसको ओके करूँगा तो ये देखिए आप, इनकी जो विड्थ है वो सेट होगी। चलो मैं दूसरा तरीका देखता हूँ, मैं इस पर बॉर्डर लगा के आपको दिखाता हूँ। मान लीजिए मैंने इस पर क्या किया, ऑल बॉर्डर पे क्लिक करता हूँ मैं, ये ऑल बॉर्डर क्लिक कर दिया। अब इसकी जो विड्थ है उसको मैं क्या कर देता हूँ, इसको मैं डिफ़ॉल्ट विड्थ सेट कर देता हूँ। डिफ़ॉल्ट विड्थ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप मान लीजिए कितना देना चाहते हो, मैंने इसको कर दिया सिक्सटीन। ओके करोगे तो ये देखो इस सीट के अंदर जितने भी कॉलम है सबकी विड्थ, सारी विड्थ, कहीं चले जाइए आप सीट के अंदर सभी की जो विड्थ है वो हमने डिफ़ॉल्ट सेट कर दी है, जो कि आपकी है सिक्सटीन, हमने जो भी दी है उसके अकॉर्डिंग वो सेट हो जाएगी। दोस्तों इसका एक शॉर्टकट तरीका भी है। इसके लिए क्या करना है, मान लीजिए मेरे पास ये जो कॉलम मैंने सेलेक्ट किए, मुझे इनकी आप, आ, सेट करनी है सबकी शॉर्टकट तरीके से। तो आप किसी भी एक की, जैसे मैं एक बार जूम करके दिखाता हूँ आपको, आप किसी भी एक कॉलम की हेडिंग से उसको पकड़ के, यहाँ से पकड़ के मैंने उसको सेट कर दिया इतना। तो ये देखिए आपने एक का किया है, सबका हो जाएगा जितना भी आप सेलेक्ट करोगे। ऐसे ही आपका रो का है, मान लीजिए आपने ये रो सेलेक्ट किया यहाँ से और आप थोड़ी सी हाइट या विड्थ, हाइट चेंज करना चाहते हो तो किसी के एक की पकड़ के सेट कर दीजिए, वो सभी की अपने आप हो जाएगी। ये इसका शॉर्टकट तरीका है। अगर हमें पॉइंट टू पॉइंट देनी होती है तो वो तो हम फॉर्मेट पे जाके रो हाइट या कॉलम विड्थ से पॉइंट टू पॉइंट कर सकते हैं। चलो अब आते हैं हाइड और अनहाइड। इसमें हमारे पास hide rows, hide columns, hide sheets option दे रखे हैं। पहले हम क्या करते हैं, रो हाइड करा के देखते हैं। मान लीजिए मैंने ये दस से लेके और उन्नीस तक जो रो हैं इनको सिलेक्ट कर लिया और फॉर्मेट पे गए, हाइड अनहाइड और हाइड रोज़ पे क्लिक कर दिया। तो उस रेंज के अंदर जो भी रो थे, रो थे, रोज़ थे वो आपके हाइड हो गए हैं। अच्छा, इनको वापस दिखाने के लिए क्या करेंगे, वापस दिखाने के लिए एक काम करते हैं, हम चेक करते हैं, हमें पता होना चाहिए कि हमने दस से लेके बीस के बीच में जो रेंज है उसको हमने क्या किया है, हाइड किया है। तो हम वापस जाएंगे फॉर्मेट पे, हाइड अनहाइड पे जाएंगे और वहाँ पे हम क्लिक कर देंगे अनहाइड रोज़। तो जो आपने सेलेक्ट किया था दस से लेके इक्कीस या बीस जो भी है, उसमें बीच में जो भी आपके ऐसे रो होंगे जो हाइड किए हुए हैं वो आपकी स्क्रीन पे शो हो जाएंगे। दोस्तों ये सारा काम हम यहाँ से भी कर सकते हैं, सारी सीट सिलेक्ट हो जाएगी आपकी यहाँ से क्लिक करने से। उसके बाद आप अनहाइड रोज़ पे क्लिक करोगे तो आपकी वर्किंग सीट के अंदर जहाँ जहाँ भी रो आपके हाइड होंगे वो सारे आपको शो हो जाएंगे। बट अगर आपको किसी एक पर्टिकुलर जगह से, आपने बहुत सारी जगह से रो क्या कर रखा है, रो को हाइड कर रखा है और आपको एक जगह से आ, उनको शो कराने की ज़रूरत है, तो उसके लिए आपको उनका उनका स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट जो होगा वो सिलेक्ट करना है। जैसे मैंने अभी किया था दस से लेके जो भी है उन्नीस से बीस, जैसे मैंने यहाँ से लेके यहाँ तक करना है। चलो एक बार बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए मैंने क्या किया, यहाँ से लेके यहाँ तक जो रो है इनको हाइड कर लिया, फॉर्मेट पे जाएंगे, हाइड अनहाइड हाइड रोज, ठीक है। उसके बाद मैंने सत्रह से अठारह, उन्नीस, बीस इनको हाइड करा दिया। जो भी है आप हाइड तो कितना भी कर सकते हो हाइड। अब क्या करेंगे, इनको शो कराने का तरीका आपका ये, यहाँ से आप क्लिक करोगे और अनहाइड क्लिक करोगे तो सारे आपके सिलेक्ट हो जाएंगे एक ही बार में, सारे आपके जो रो हैं शो हो जाएंगे। मान लीजिए मेरे को दस से चौदह के बीच में जो भी रो हाइड है उनको तो ही, उनको ही दिखाना है, तो आप यहाँ, यहाँ सेलेक्ट किया हुआ आपने टेन टू फोर्टीन, उसके बाद हाइड अनहाइड पे जाओगे और अनहाइड रोज़ पे क्लिक कर देना, तो केवल उसके बीच में जो रो थे वो आपके हाइड और जो रो थे वो आपके शो हो गए हैं। और यहाँ पे सेवनटीन और ट्वेंटी वन के बीच में जो रो थे वो कोई भी रो आपका हाइड मतलब शो नहीं हुआ है। ये देखिए सेवनटीन और ट्वेंटी वन के बीच में कोई भी रो आपका शो नहीं हुआ है। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, रो को हाइड और अनहाइड करा सकते हैं। उसी तरीके से अब हम क्या करेंगे, कॉलम की जो कॉलम को भी हम हाइड अनहाइड करा सकते हैं। मान लीजिए ये कॉलम है, आपको हाइड कराने हैं तो हाइड अनहाइड पे क्लिक करेंगे और हाइड कॉलम पे क्लिक कर देंगे, वो हाइड हो जाएंगे। शो कराना है तो वापस हम वहीं जाके या फिर हम सिलेक्ट कर लेंगे शीट को, या फिर हम उस रेंज को सिलेक्ट कर लेंगे स्टार्टिंग एंडिंग पॉइंट, और अनहाइड रो पे क्लिक करेंगे तो ये हम यहाँ पे अनहाइड कॉलम पे क्लिक कर देंगे, तो ये हमारी कॉलम जो भी हाइड होंगे, जो हमने रेंज सेलेक्ट किया, तो वो आपके सारे शो हो जाएंगे। अब बात आती है हाइड सीट की। मान लीजिए हम सीट वन पे हैं, ये देखिए हमें क्या करनी है, सीट हाइड करानी है, तो हाइड अनहाइड पे जाएंगे और हाइड सीट पे क्लिक करेंगे तो ये सीट आपकी हाइड हो गई है। ये देखिए वन जो सीट वन थी वो अब यहाँ पे है ही नहीं। तो हमें क्या करना है, उसको वापस शो कराना है, तो आप वहीं जाओगे फिर से और अनहाइड हाइड अनहाइड पे क्लिक करोगे और अनहाइड सीट पे क्लिक करना, तो ये आपके पास एक ब्लॉक ओपन होके आया है जो कह रहा है कि कौन सी सीट आपको दिखानी है। फिलहाल तो मैंने एक ही हाइड की थी, आपने बहुत सारी हाइड की हो तो यहाँ पे सारी आपको दिखाई देंगी। मुझे सीट वन थी वो ही शो करानी है तो ओके कर देंगे, तो जैसे ही ओके करोगे सीट वापस आपकी शो हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरह से हम रो कॉलम का साइज़ बदल सकते हैं, रो कॉलम सीट को हाइड और अनहाइड कर सकते हैं। फॉर्मेट के अंदर बाकी जो ऑप्शंस हैं, rename sheet, move and copy, tab colour, protect sheet and lock cell, format cell, ये हम पढ़ेंगे अपने अगले वीडियोज़ के अंदर।